नमस्कार विद्यार्थियों, मैं मक्खन गोयल आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने ITI study के यूट्यूब चैनल में। आज का अपना जो है वो Electrician और Wiremen Second year के थ्योरी सब्जेक्ट के मोस्ट क्वेश्चन से संबंधित जो अपने श्रृंखला स्टार्ट की है उसका दूसरा भाग है। और इसका अपना पहला क्वेश्चन है कि क्यों एक डीसी जनरेटर के आर्मेचर कोर पटलित है। तो देखिए पहला क्वेश्चन देखिए अपने, तो जो डीसी जनरेटर होता है उसके आर्मेचर कोर को अपन पटलित हैं, तो इसमें कौन सा ऑप्शन राइट होगा? तो चार ऑप्शन हम पढ़ेंगे, तो यहाँ पे अपना डी ऑप्शन राइट आंसर होगा, भंवर धारा हानि को कम करने के लिए आर्मेचर कोर को पटलित करके बनाया जाता है। आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए विद्यार्थियों, ये क्वेश्चन पूर्ण रूप से निमी पैटर्न पर आधारित है और एनसीवीटी की होने वाली फाइनल एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और इनसे बाहर क्वेश्चन आने की बहुत ही कम संभावना है। तो एक बार आप थोड़ा बिलीव करके देखिए, आपको एग्जाम के अंदर जरूर सफलता प्राप्त होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि डीसी जनरेटर का आर्मेचर प्रतिरोध बहुत ही कम क्यों होता है। आपने देखा होगा डीसी जनरेटर का आर्मेचर होता है उसका प्रतिरोध न्यून होना होता है, इसका रीजन क्या होगा? तो यहाँ पे अपना बी ऑप्शन राइट आंसर होगा, आर्मेचर वोल्टेज ड्रॉ को कम करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, डीसी जनरेटर की घड़ी की दिशा में ही क्यों चलाना चाहिए, यानी आपका जो डीसी जनरेटर है उसको अपन घड़ी की दिशा में यानी क्लॉकवाइज ही क्यों चलाते ऑपरेट करते हैं। तो इसमें भी आपका बी ऑप्शन राइट आंसर होगा, अवशिष्ट चुंबकत्व की रक्षा करने के लिए घड़ी की दिशा में ऑपरेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें अपने, बड़े डीसी जनरेटर में घुमाव क्षतिपूर्ति क्यों प्रदान की जाती है। तो यहाँ पे आपके पास में ऑप्शन में से देखेंगे तो सी ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा, आर्मेचर प्रतिक्रिया प्रभाव को कम करने के लिए या बेअसर करने के लिए जनरेटर में घुमाव क्षतिपूर्ति प्रदान की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें आप, डीसी जनरेटर के वोल्टेज को निर्माण करने में विफल होने का क्या कारण है, यानी आपका डीसी जनरेटर क्या नहीं कर रहा, वोल्टेज का निर्माण नहीं कर रहा, तो उसके ऊपर कौन सा रीजन होगा या कौन सा रीजन। तो देखिए इसमें आपका सी ऑप्शन राइट आंसर होगा, चार ऑप्शन में से फील्ड प्रतिरोध क्रांतिक प्रतिरोध से ऊपर होगा तो आपका वोल्टेज निर्माण नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जनरेटर का नाम क्या है यदि इसके क्षेत्र आर्मेचर के समांतर के अंदर जुड़े हैं, यानी आर्मेचर और फील्ड वाइंडिंग दोनों किस क्रम में जुड़े हैं, आपके समांतर क्रम में जुड़े हैं। जैसे ये आपका आर्मेचर का डायग्राम और यहाँ पे ये आपकी फील्ड वाइंडिंग, इस तरीके से अगर कोई संरचना बनी है तो ये कौन सा डायग्राम होगा, तो इसमें आपका ये ऑप्शन राइट आंसर होगा, शंट जनरेटर का डायग्राम प्रदर्शित होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, डीसी जनरेटर में पोल शू का क्या उद्देश्य है, यानी जो पोल शू लगे होते हैं उनका क्या उद्देश्य होगा। तो चार ऑप्शन पढ़ने से अपन को ज्ञात होगा कि इसमें डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, एयर गैप को समान रूप से वितरित करने के लिए पोल शू का प्रयोग किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, डीसी जनरेटर में स्लिप रिंग का क्या कार्य है? ए निरंतर वोल्टेज बनाए रखना, बी धारा को एक दिशा में एकीकृत करना, सी ब्रश पर वोल्टेज ड्रॉप कम करना, डी रेटेड की तुलना में टर्मिनल वोल्टेज बढ़ाना। तो यहाँ पे बी ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा, धारा को एक दिशा में एकीकृत करने के लिए स्लिप रिंग का प्रयोग किया जाता है। यानी आपने देखा होगा डीसी जनरेटर में एसी व डीसी, तो एसी प्राप्त करने के लिए स्लिप रिंग का प्रयोग किया जाता है, डीसी के लिए अपन कम्यूटेटर का प्रयोग करते हैं। तो स्लिप रिंग से संबंधित है तो धारा को एक दिशा में एकत्रित करने के लिए प्रयोग किया जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जनरेटर में जो ब्रश करने के लिए किस सामग्री का प्रयोग किया जाता है? यानी जनरेटर के अंदर आपने देखा होगा कार्बन ब्रशेज लगे होते हैं, वो कार्बन ब्रश किसके बने होते हैं? तो देखिए स्टील ग्रेफाइट, कार्बन ग्रेफाइट, डलवा लोहा ग्रेफाइट, एल्यूमिनियम या ग्रेफाइट। तो यहाँ पे अपना बी ऑप्शन राइट आंसर होगा, कार्बन और ग्रेफाइट के ब्रश बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्यों डीसी जनरेटर अपने अपशिष्ट चुंबकत्व को खो देता है? यानी जो डीसी जनरेटर होता है वो अपने अपशिष्ट चुंबकत्व को खो देता है, उसका क्या रीजन है? तो देखो चारों ऑप्शन पढ़ने से अपन को ज्ञात होगा कि डी ऑप्शन इसके अंदर राइट आंसर होगा, रोटेशन की दिशा अक्सर बदलती रहती है। विद्यार्थियों, ये सीरीज Electrician और Wiremen Theory second year के होने वाले फाइनल एग्जाम, सप्लीमेंट्री एग्जाम और जो भी आईटी बेस के कंपटीशन एग्जाम है उनकी दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इसको अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसी तरह की सीरीज प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कि एक जनरेटर में योक और ध्रुव के माध्यम से चुंबकीय सर्किट कैसा पूरा होता है? ए आच्छेत्र से, बी चुंबक आर्मेचर कोर से और सी हो जाएगा पटलित पोल कोर से, डी है आपका आर्मेचर वाइंडिंग से। यानी जो एक जनरेटर में योक व ध्रुव के मध्य चुंबकीय सर्किट होता है वो कैसे पूरा होगा? तो बी ऑप्शन राइट आंसर होगा इसमें आर्मेचर कोर के द्वारा चुंबकीय सर्किट पूरा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें आप अगर, तो देखिए डीसी शंट जनरेटर में लोड बढ़ाने पर टर्मिनल वोल्टेज कम क्यों हो जाती है? तो चार ऑप्शन आपके पास में दे रखे हैं, तो इन चारों ऑप्शन से पढ़ने से अपन को ज्ञात होगा कि ए ऑप्शन इसके अंदर राइट आंसर होगा कि आर्मेचर प्रतिक्रिया प्रभाव के कारण टर्मिनल वोल्टेज कम हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, लंबी दूरी की वितरण लाइन के लिए किस प्रकार के डीसी जनरेटर का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए इसमें आप चार ऑप्शन में से डी ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा, क्यूमुलेटिव कंपाउंड जनरेटर का प्रयोग लंबी दूरी की वितरण लाइनों के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, डीसी जनरेटर में इंसुलेशन प्रतिरोध को बेहतरीन करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है?
यानी जो डीसी जनरेटर है उसका जो इंसुलेशन प्रतिरोध है उसको बेहतरीन बनाने के लिए अपन कौन से मेथड का प्रयोग करेंगे? तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन राइट आंसर होगा, रखरखाव के दौरान मशीन में गर्म हवा देना। यानी मेंटेनेंस करते समय उसको अपन गर्म मशीन के द्वारा साफ करें तो उसके अंदर होने वाले अशुद्धियाँ अपन हटा सकते हैं और उसका इंसुलेशन का प्रतिरोध बेहतर बना रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें आप अपने, अवशिष्ट चुंबकत्व के प्रभाव अभाव में किस डीसी जनरेटर काम करता है? यानी जो आपका अवशिष्ट चुंबकत्व का अभाव है उसमें कौन सा डीसी जनरेटर काम करेगा? शंट करेगा, सीरीज करेगा, कंपाउंड करेगा या आपका सेपरेटरी एक्साइटेड जनरेटर यानी अलग से उत्तेज प्रकार का जनरेटर। तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन राइट आंसर होगा, सेपरेटरी एक्साइटेड जनरेटर का प्रयोग किया जाएगा अवशिष्ट चुंबकत्व के अभाव के अंदर। तो डी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें आप अपने, आर्क वेल्डिंग के लिए किस प्रकार के डीसी जनरेटर का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए आर्क वेल्डिंग के लिए तो इसमें आपका सी ऑप्शन राइट आंसर होगा, डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर का प्रयोग आर्क वेल्डिंग के अंदर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, डीसी जनरेटर में तरंग वाइंडिंग की विशेषता क्या है? यानी जो साइन वेव होती है तरंग वाइंडिंग, उसकी क्या विशेषता है? तो देखिए चार ऑप्शन पढ़ेंगे पहले, फिर अपन को ज्ञात होगा कि इसमें सी ऑप्शन राइट आंसर होगा, कम धारा उच्च वोल्टेज साइन वेव की विशेषता है। आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, डीसी जनरेटर में कम्युलेटिव संयोजनों में प्रयुक्त प्रतिरोध का तार का क्या उद्देश्य है? यानी एक डायग्राम आप दे रखा है स्क्रीन के ऊपर और इसमें ये जो प्रतिरोध लगाए गए हैं यहाँ पे आपके, इनका पूछा है भी क्या उद्देश्य होता है। तो देखिए इनका क्या उद्देश्य होगा, तो चार ऑप्शन सबसे पहले अपन देखें तो इसमें आपका डी ऑप्शन राइट आंसर होगा, धारा की दिशा को आसानी से पलटने के लिए इन प्रतिरोध तार का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, डीसी जनरेटर में ठोस पोल शू का प्रयोग किया जाता है क्यों? तो देखिए यानी जो ठोस पोल शू का प्रयोग किया जाता है क्यों, तो इसमें डी ऑप्शन राइट आंसर होगा आपका, चुंबकीय पथ के रिलक्टेंस को कम करने के लिए सॉलिड पोल शू का प्रयोग किया जाता है। आज का अपना लास्ट क्वेश्चन है, बड़ी क्षमता के डीसी जनरेटर योग बनाने के लिए किस धातु का प्रयोग किया जाता है? यानी जो क्षमता में बड़े जनरेटर हो उनका बाहरी आवरण योग बनाने के लिए अपन कौन सी धातु का प्रयोग करेंगे? तो इसमें आपका डी ऑप्शन राइट आंसर होगा, रोल्ड गोल्ड स्टील का प्रयोग किया जाता है। विद्यार्थियों आपको ये सीरीज कैसी लगी आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और इस सीरीज को अपने सभी दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी आपके दोस्त अच्छे अंक प्राप्त कर सकें। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के बटन को दबाएं और इसी की तरह की वीडियो प्राप्त करते रहें। धन्यवाद।